Bollywood जैसे अपने लव अफेयर्स के लिए जाना जाता है, वैसे ही एक्टर्स के बीच की कैट फाइट्स के लिए भी मशहूर है। ये कैट फाइट 90s के दौर से चली आ रही एक प्रथा बन चुकी है। कोई किसी के सक्सेसफुल करियर से जलता है तो कई एक्टर्स अपने स्टार बॉयफ्रेंड्स के कारण बन जाती हैं एक दूसरे की एनिमीज। तो चलिए आज हम बात करेंगे उन टॉप टेन एक्टर्स के बारे में who are enemies forever. लेकिन उससे पहले अगर आप ये हमारा वीडियो Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें और अगर हमारे Youtube चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर आती हैं आलिया भट्ट और Katrina कैफ। एक टाइम ऐसा था जब ये दोनों एक्टर्स गुड फ्रेंड्स थे, लेकिन जब आलिया रणबीर कपूर को डेट करने लगी तब से Katrina आलिया को बिल्कुल पसंद नहीं करती। Katrina का मानना है कि आलिया के कारण ही रणबीर कपूर ने उनको धोखा दिया, लेकिन अब सच क्या और झूठ क्या ये तो ये दोनों एक्ट्रेस ही बता सकती हैं। दूसरे नंबर पर आती हैं Kangana रनौत एंड Deepika पादुकोण। और साथ ही मैं आपको बता दें कि ये कैट फाइट बी टाउन की सबसे चर्चित कैट फाइट रह चुकी है। As Kangana tease Deepika in public, ऐसा कहा जाता है कि Kangana Deepika के सक्सेस से जलती है। और वहीं आपको बता दें कि जब पूरा बॉलीवुड इंडस्ट्री Deepika के रिसेप्शन में इनवाइटेड था, लेकिन सिर्फ Kangana रनौत को छोड़कर, इससे ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाने का मौका नहीं छोड़ती। तीसरे नंबर पर आती हैं Deepika पादुकोण एंड Katrina कैफ। इनके बीच के दरार का कारण भी रणबीर कपूर ही है। जी हाँ, आपने सही सुना। Deepika का मानना है कि Katrina कैफ के कारण उनका रणबीर कपूर के साथ इतने सालों का रिलेशन टूट गया, तो वहीं इसके बाद दोनों कभी एक साथ कोई भी इवेंट में स्पॉट नहीं किए गए। आगे बढ़ते हुए चौथे नंबर पर आती हैं सोनम कपूर और ऐश्वर्या राय बच्चन। तो हुआ यूं था कि सोनम कपूर ने एक बयान में कहा कि ऐश्वर्या ने मेरे पिता के साथ काम किया है तो मैं उन्हें आंटी ही बुलाऊंगी ना। तो इस स्टेटमेंट पर ऐश्वर्या सोनम से नाराज हो गई थी और वहीं फिर उन्होंने सोनम के साथ आगे कोई भी फिल्म में ना काम करने की ठान ली। तो वहीं ऐश्वर्या के फैंस ने सोनम को खूब बुरा भला भी कहा था। पांचवें नंबर पर आती हैं Anushka शर्मा एंड Deepika पादुकोण। जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि Anushka रणवीर सिंह की एक्स गर्लफ्रेंड रह चुकी हैं, तो वहीं Anushka के तुरंत बाद रणवीर Deepika को डेट करने लगे। तो यही एक रीजन है दोनों एक दूसरे के एनिमीज बन गए और वहीं अब दोनों कोई इवेंट्स में साथ नहीं नजर आते। छठवें नंबर पर आती हैं Katrina कैफ एंड प्रियंका चोपड़ा। तो एक्चुअली हुआ यूं कि दोनों ही एक फेमस फैशन शो की शो स्टॉपर बनना चाहती थी, तो वहीं Katrina grab the opportunity and get selected as a show stopper. इस बात से प्रियंका हो जाती हैं नाराज और फिर कभी दोनों कोई भी इवेंट में साथ नजर नहीं आए। सातवें नंबर पर आती हैं Kangana रनौत एंड सोनम कपूर। तो हुआ यूं था कि एक बयान में सोनम ने उड़ा दिया था Kangana के एक्टिंग स्किल्स का मजाक। तो फिर क्या ही था, Kangana तो जवाब देने में माहिर तो है ही। तो इस पे Kangana ने जवाब देते हुए कह दिया था कि सोनम एक स्पॉइल्ड रिच किड है। और साथ ही आपको बता दें कि ये कैट फाइट काफी लंबे समय तक चली थी। अगले नंबर की बात करें तो आठवें नंबर पर आती हैं दो फेमस नाइन्टीज की हीरोइंस jaya बच्चन एंड रेखा जी।
इनकी ये कैट फाइट नाइन्टीज के दौर से चली आ रही है। इनकी कैट फाइट का कारण और कोई नहीं, बॉलीवुड के बिग बी अमिताभ बच्चन जी हैं। जैसे आप सभी को पता ही है कि एक टाइम था जब रेखा जी और अमिताभ बच्चन जी की लव स्टोरी ने कितनी सुर्खियां बटोरी थी, लेकिन किसी कारण से दोनों अलग हो गए और अमिताभ बच्चन जी का दिल जया जी पर आ गया। नौवे नंबर पर आती हैं प्रियंका चोपड़ा एंड करीना कपूर। इनके एनिमीज होने का कारण शाहिद कपूर हैं। जी हाँ, आपने सही सुना। तो वहीं आपको बता दें कि जब करीना शाहिद को डेट कर रही थी तब प्रियंका शाहिद के काफी क्लोज हो गई थी, जिसके कारण दोनों का ब्रेकअप हो गया। तो वहीं तब से दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ पब्लिक में काफी अगली टॉन्ट्स भी किए थे। लास्ट बट not least दसवें नंबर पर आती हैं रानी मुखर्जी एंड ऐश्वर्या राय बच्चन। इनके कोल्ड वॉर का कारण अभिषेक बच्चन है। ऐश्वर्या के पहले रानी मुखर्जी और अभिषेक एक दूसरे को डेट कर रहे थे और वहीं रानी का मानना है कि अभिषेक ने ऐश्वर्या के कारण उन्हें डिच किया। इस रीजन के कारण ऐश्वर्या ने अभिषेक को रानी के साथ कोई भी फिल्म साइन करने से मना किया है। तो ये थे हमारे टॉप टेन एक्ट्रेस जो अब एक दूसरे के एनिमीज बन चुके हैं और यही वो कैट फाइट्स हैं जो काफी ज्यादा चर्चे में थी। वैसे देखा जाए तो इन एक्ट्रेस की कैट फाइट का कारण बॉलीवुड के एक्टर्स ही हैं, जिनके डिचिंग करने के प्रॉब्लम से हो जाती है इन एक्ट्रेस के बीच मनमुटाव। वेल, आपको कैसी लगी हमारी ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।